मंगलवार, सुबह नौ बजे, दार्जिलिंग इस पहाड़ी शहर की सुहानी सुबह, जहां सैलानी आराम और शान्ती के लिए आते हैं, लेकिन आज की पल-पल बदलती और घड़ी की सुयों से बंधी दुनिया में, यहां भी कुछ ऐसा है, जो शान्त नहीं है कि अ अ कि अे सुपचे हां। है जाए लग जा लग जा लग जा लग जा ठीक सिनल वी कि सटलेट से जोड़ते साथ यह फाइल डाउन्नोड होनी शुरू हो गई मेरे पास वो है जो तुम्हे चाहिए यह कहीं और भी कनेक्ट हो गया उसना हमारे सार्व को कनेक्ट किया है मैं खोचता हूँ अधिए पास फिर्ट आप गया उसे खोज़ू हाँ खोज़ू है बस जल्दी पूरा हो जाए नहीं पास फत्म होने वला है हाँ जानता हूँ इस शुरूब्ली वाह पास पूरा हुआँ आँ करेंगा मैंने धून्द लिया वो बागराए वो गोड़ जिसका जर्था वही हो घब बागराए परत पर प्लापर का वोड़ एग प्रिखंड़ों हpping पूर्ज वाउ हॉ k lifelong प्रिखंड़ों हम्री अ क्लिखं दो मेंने चूर हॉ भढ़ाहा ह। शुट मुझ अ! झाल, कि अजर बहा है, बढ़ा है, जाया है trip यादित कर दो तो हुआ है झाल कर दो लुट झाल तो हुआ है कर दो कर दो कर दो प्णे टोर छोर गा क och भीका पुआ लोर देदाने जगे आप अरहा दोरन को ध कि रहें है। हुघ खूंरेंदक नहीं खूंरे... प्रहा जह टुद्ट कर दुड़ा जुड़ा जुड़ा सुनुबर कर दो है? यह शुड़ा ज़ा है तो कर दो टान है यह सतन Ihnen जुड़ा है औॉह नूह स्पिन भूह और नफबर सबते रादारे, पुर देनलू कार बाझ। पुर्व, हाग। पुर्ष। पुर्ष्ष्ट प्रादो क्ला मिभ्ट हेलो सुरी हां मैं लेट होगया तो आप लोग क्या लेंगे काफी या चाहें फालतू बातें छोड़कर काम की बाते करेंगे तो बहते रोका सॉरी शुरू करें डोल कर ओके मिश्टर निश्य शेखर इट्स मिश्वाती डिवोस अब तक कन्फर्म हुआ किया दोनों अभी भी पती-पती चे लास सेशन की बात आपने फालो की थी क्या यह जिन्दगी एक पकड़ा है प्याज क्या उसे बनाने के लिए ब्यसन मिलाना पड़ता है प्याज की पकड़ियां बनाने आएं या जगड़े सुल जाने के लिए एक्जाक्ली प्याज में बेसन मिलेंगे तो वो भिखर जाएंगा रिलेशन्शिप की तरह मैं भी यही कहती हूँ यह मानते ही नहीं मेरा मजाक उड़ा आते हैं अबे तु काउंसेलर है या रसोईया देखो सुवाती तो मैंने ही लगता कि हमें खाना बनाने के अलावा कुछ बड़े इशुज उठाने चाहिए जिससे हमारा डिवास पक्का हो जाए मतलब यह कोई बड़ा इशु नहीं है मिस्टर शेकर अरे मिया भीवी के बीच में तुम टांग मत आड़ाओ यार लेकिन मिया भीवी के बीच में बोलने के लिए तो कोट मेर को पैसा देता है देखो सुवाती घर में चाय और प्यास की पकोड़ी खाते हो भी आम प्रब्लम सॉल्व कर सकते हैं कोड़ी खाकर प्रब्लम सॉल्व करने का स्टेच क्रोस हो चुका है मिस्टर शेकर यह रेलेशिंशिप इस्टेच पर पहुंच गई कि मानता हू लेकिन तुमने मुझे तो बोलने का कभी मौका ही नहीं दिया सबसे पहले एक बात बताओ मुझे तुमने कभी बोलने की कोशिश की थी कई बार कोशिश की लेकिन तुमने मेरी कोशिश नाकाम कर दी ओके फाइन आज निकाल लो अपनी बढ़ास चलो शुरू हो जाओ अब क्या बोलो मैं मुझे तुमसे कोई इशू रही सुने आपने जब इने कोई प्रॉब्लम मिलती नहीं तो यह जान बुचकर मुझे प्रॉब्लम्स ढूणने लगते हैं देखो तुमने फिर से इनको जरा बोलने दीजिए प्लीज जोलकर यह तो कुछ भी बोलती शेकर साब बोलने दीजिए कभी गलती से टाइम पर घर आ भी जाते हैं तो पूछते भी नहीं के मैं कैसी हूँ बच्चे कैसे हैं नजर उठाकर मुझे देखते तक नहीं चोटी-चोटी बातें लेकर बैट गई तो वही तो जब चोटी-चोटी बातों के यह कद्री नहीं करते तो बड़ी-बड़ी बातों के कद्री कैसे करेंगे ओ-ओ-मय डार्लिंग तुम्हारा मेकप खराब हो जाएगा प्लीज रोना बंद कर दो काजल बह जाएगा प्लीज लास्ट यह रिशी का बार्दी था रिशी आने की आपका भी अटा मैंने इन से कहा था साड़े ग्यारा तक घर आ जाना जिससे ठीक बारा बजे हम चट पर केक काट सके सब लोग खुश होते ना बार-बार कहने पर भी यह नहीं आये फोन भी बद कर दिया मैंने फैमिली को रिशी के फ्रेंड्स को सब को बलाया था अंधी सब्स सब्सक्राइब ऐसे पर अभी तो हमारा बेटा सिर्फ पात साल का जा है इस उपर में बच्चों को रात को जल्दी सो जाना चाहिए कि नहीं आधी रात को उसको घर में सोना चाहिए या चठके ओपर जपर जाणना चाहिए नहीं केक काटना जरूरी है क्या अगर मैं घलत कह रहा हूं तो बिलकुल भी नहीं मुझे एक नॉमल सा पती चाहिए जोलकर प्लीज मुझे इस आदमी से डिवॉर्स दिर्वाइए मिशिश स्वाथी शेकर एक्चिली सुनो सुनो मेरी बात सो हम हम टेरेस पे भी केक काटेंगे ठी उस दिन तुमने क्या वज़े बताई थी कि चार मिनार के पास गैंग को पकड़ने जा रहा हूं जो कच्छों की स्मगलिंग करता है मतलब मैं तुम्हें इतनी बुद्धु दिखती हूं क्या कि तुमारे इस कच्छों की कहानी पर यकीन करनू नहीं स्वाती वो सच है एक जूट नहीं है उसमें एक बार आधी रात को मुझे फोन आया किस का मिरे बॉस का फोन आया था चाहो तो कॉल लॉक्स चेक कर लो बॉस ने मुझे हाई प्रायोरिटी केस के लिए बुडाया था उन्होंने मुझे बताया कि चार मिनार के पास एक गली में एक इंटरनाशनल काछव encouraging कच्छों की स्मगलिंग अन्ट क्या हुत इंटरनाशनल गैंंग कच्छों की शमगलिंग यह तो मेर को एक्षं June बिक्टर जैसे लग रहे और तु मुझे उसका comedian assistant लग रहे और तु मुझे उसका comedian assistant लग रहे है मुझा तो नहीं कर रहे है रही हू ज़म कर्याम करी कच हुए यो मेन इस्टार तर्टाइस अब आगे बोलने का मौकाद दोगे आप लीज बोला ना लिसन गाइस यह वो डायम जो पर साथ के आने तक बंद रखा जाता है इस डायम के दोनों तरफ एंप्रेंसेज हैं इस एंप्रेंस रेजर्वोईर के और ओपन होती हैं तो इस गलियारे का रास्ता दिखाएगा क्या बाई इतनी सारी प्लैनिंग कच्वों का बचाने के लिए नक्षत्री कच्वे चार बिनार के बास पर मेरे सामने एक डैम कोई रेजर वोई राइसा क्यो दीख रहे हैं देखो ऐसे मैं सफाई नहीं दे पाऊंगा ओ मैं दिमक घोड कम दोड़ा तो यू क्यारियो और क्या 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 रेन कच्वे गिराने के लिए ओ लाइभारी तीन पारिशूट्से कच्वे गिराएगे तीन पारिशूट्से कच्वे गिराएगे वो तीनो धीरे धीरे आगे बढ़ते चले गें कॉम धीनो कच्वे ओ मेरे को लगा आजमी फिर फिर क्या हुआ अब तक वो नीचे बेस्मेंट में आ गये थे अब ही नुट अब ही वच IRA ूट अब हिर आएएएऑ अब कि अब कि गला को आप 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 माल तो पहुचाना ही होगा ना अरे लेकर इतने पैसे में क्या होगा तो पहले ट्रक को यहां से बाहर निकलते हैं हाँ चाल निकलते हैं यार क्यी के वहले दो पेको यह्ट आप में युचाना में किसा Linux चांस और को सप से रू fighters governo युचाना में क्याना Г lacks क्या हु़ा यृ यृ वह़् तो मुअैना रburg कर दो प्लेकर का व सकतमा का व अ सब्सक्राइब कर दून अ अ अए वाई याई वाई प्रूप भान गाई लाइसेंस दिखाओ सार, सार खातम हो कहानी यह कहानी नहीं हाकीकात है कच्छुए नक्षत्री कच्छुए पिछली साल जब जब जुगून में मैंने फोन किया था तो तुमने ट्राफिक जैमें फसे होने का बाहना बना दिया था जबके पम्मी आंटी ने मुझे तुमारा प्लेन के अंदर का फोटो वाटसप किया था जब वो गो आ जा रही थी इसका क्या जवाब है तुम्हारे पास पम्मी आंटी ने मेरा कोई हमशकल देखा होगा अगर मैं फ्लाइट में होता तो मेरा फोन स्विच आफ होता हमें तोमसे बात ही कैसे कर पाता तूम ही बताओ फ्लाइट में फोन निलगता है उसको फ्लाइट पॉन डालना त यह मैं जानती हूँ सर ठीक है ऐसे नहीं बताऊगे ना साफ साफ पूछती हूँ कौन है वह औरत कौन सी औरत स्वाती इसके सथ अफेर है इनका अफेर भी है यह क्या क्या रही हो सवाती चूट मत बुरू तुम अपना मूँ बंद रखो गे देखो स्वाती एक को ही जहलना मुझे नहीं लगदा दूसरी को बांध हूंगा क्या का मैं बारी बड़े हूं तुमें अ mo यह मतलब था कि हम इतने सालों से साथ पहे ददेखो स्वाती मेरा कीसी से अफेर नहीं है यह तो घर-मे-रा में और गली-मे शामे श्वाती जिए इसे में आपको दिवर्स फट से जाएगा तेंक औड एगे प्राबलम सालोगी एग छुप कर अई नहीं जाएए क कर अब लग्वाइब मुझे नहीं लगदा कि इनको कोई अफर चल रहा है थैक और गडगी यह मोबाइल I'm sorry Swati this is all my job I'll leave it give me one chance just one last chance please okay another chance okay Shams and Chintu Chintu your son Chintu you have to pick up from school hmm what happened? why are you still alive? in addition to this, there are more 10-12 rules this is not just today you have to pick up from school I will go every day only three days okay Mrs. Swati no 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 you will do it Mr. Shekhar because you don't know that she's gone to school when she's gone to school four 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 twenty okay four thirty sorry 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 correct time just one time just one time don't forget he says 2-2-3-2-3-2-3-3-2-3-4-3-4-200-3-4-5-3-4-3-2-1-4-3-4-6-8-6-7-7-6-7-6-8-7-7-9-9-8-7-9-3-u-7-1-7-6-7-7-7-7- अरे च्याहे यार आप बार-बार फोन कियो चरहे हो मुझे अगर मैंने फोन काता है तो मैं सामने से फोन करूंगा ना इस तरा डंडा क्यों खर रहे हो इतना क्या इंपोर्टन्ट हे क्यों इतने परेशान हो भूँछ रहा हूं मैं यार टुम्हें गाड़ी दुकिये न में न छलो ला इता है न अज़रो जेख फीपार जलो अज़री डॉक्टर डॉक्टर मुझे बहुत टेंशन हो गई है मेरी टेंशन छोड़ो तुम अपनी सुना डॉक्टर मेरी रिपोर्ट्स आ गई है तुम्हें अपनी रिपोर्ट्स की पड़ी है और यहां मेरी बीबी मेरा सर खा रही है तीस लाग में मैंने एक शाहन तीलागे में मस्त घर देखा था और उसने वही रेट में बीच बजार में एक वन रूब किचिन लिया है वो सब तो ठीक है ठीक नहीं है उसी बिल्डिंग में मेरी लवर नस रहती है कल बीवी ने पगड़ लिया हुझे वसारी सेर बेग? मेरी रिपोर्टस का क्या हुआ? मैने उससे सारी भी का लें कि नहीं मानती यह सारी गलती मядली बीवी की मेरी रिपोर्टस का है? कश रिपोर्ट की बात कर रहे है ईचंद्रशेखर की जो मैं ही हूँ यह मेरे हाथ पे जो गाठ है ना कहा रखिये है, वो रहती तो मेरी मदद हो जाए जाए है यह फाइओ भी रात को ज्यादा आगए थी क्या? चड़ गई थी तो सर पे भी लग गई त्यूमर हो सकता है नर्स ने क्या कहा था आप से? पाइल्स हो सकता है या फिर त्यूमर या यह कैंसर की गाढ़ भी हो सकती है या कैंसर की गाढ़ है कुछ बताओगे की नहीं? एक मिट रुख जाई है सर तिमा काम नहीं कर रहा है क्या है कि जब मैं पकड़ा गया था तो मेरी छाती पे बाल नहीं थे मतलब कपड़े नहीं थे, मीडिया वाले भी इतने आगे कुछ समझ नहीं आया हैंगवर उतर ने दीजे, मैं सब बता दूँ आपको ये टीवी वाले भी ना, देली सोब कम दिखाते है, मेरी न्यूज बार बार दिखाते रहते है मुझे तो तुम किसी गधे के डॉक्टर लग रहे हो मैं गधा लगा? पहले पजामे का नाड़ा बानना दीखो ये नाड़े वाला नी इलक्टिक वाला है शेकर, आप कहा हैं सर आपका वेट करने आप फोन क्यो नहीं उठा रहें? जाना यार ये सर, मेरे जवान वहां पहुंच जाएंगे ओके सर क्या ये? क्या? दस मिनिट में थर्टी फोर मिस्ट कॉल्स इतना तो स्वाती भी नहीं करती ऐसा कौन सा पहार टूटा जा रहा था? ये तो हर दिन का किस्सा है है? सर, आपकी एज क्या है? 58 साल रिटायर होने के बाद आप क्या करेंगे? पोता पोती को स्कूल छोड़ने जाएंगे 20 साल पहले आपकी बीवी तो छोड़के चली गए और आपके उन भगोड़े बच्चों को खोज कर लाने में चार दिन का खूफिया ओपरेशन चलाना पड़ा था अकल आगई मुझे अकल आगई मुझे आप मेरी जान छोड़ो सर आप रोज फोन करते हैं हाई प्रोफाइल केस बता के किसी कोवेट ओपरेशन में भेज देते हैं मैं अपनी बीवी से जूट बोल बोल के ठक चुका हो यह काउंसिलिंग सेशन और डिवर्स केसी सब उठसे हैंडल नहीं होते हैं बहुत हो गया कमाउन इसे सॉल्फ किया जा सकता है फिर तुम्हें अंडर कवर या कोवेट ओपरेशन नहीं दूगा अब तो ठीक है ना बैट कर बात तो करो बैट कर बात करने का स्टेज अब जा चुका है किसी ने का होगा किसी ने का होगा मुझे रेजिगनेशन लेटर लिखने तक भी यह नहीं रुकना मैं घर जाके स्कैंड कॉपी आपको मेल कर दूगा बहुत हो गया चांड चोड़े इस समय तुम बहुत टेंशन में हो हम रात में थंडी दिमाग से रात हो या दिन हो कोई फर्क नहीं पंड़े स्कॉट्रें से मैंने एक दम नहीं बॉटल बंगवाई अब अब तारे भी तोड़के लाओगे न तब भी नहीं प्लीज सर जीप में जो पेट्रोल भरवादा उसके बिल चाहिए चल दास्ता चोड शेकर शेकर किनु प्लीज टाइम नहीं टाइम नहीं रटता रहता है सर अपने कुछ कहा शेकर को कैंसर है कैंसर!? क्यों सर क्यों क्या आदमी यह कि कद़ह मतलब कहान पर वोही तो समझ नहीं पा रहा हूँ इसमें तो हाथ पर लिखा हुआ है हाथ पर कैंसर नहीं होता है पाहिल्स की रिपोर्ट होगी बिना जाने क्यों बोलता रहता है। इसी वज़े से वो रिजाइन कर रहा है। रिजाइन कर रहा है। तब तो पक्का कैंसरी होगा। उपर वाला उसका भला करे। मैं तेरी परिशानी समझ सकता हूं शेखर प्लीज डग कते। सर्थ कि जल्दी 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 जल्दी। बाज़ें हो नुक्सान कौन भर्ख़ेंगा। जल्दिकर बादिकर तुमारे भाब्त की है क्याा। जा मन करेगा गुसातोगे। बाग रहा है। गाड़ी का नुक्सान कौन भरेगा, हे, जड़ रेपेर करवागे ज़े गाड़ी पेसे मांगे तुमने तो पिस्टॉल ही निकाल जिंदेगी गाड़ी से बढ़के है भाई पेक्स फोर स्टॉं मांदल है अच्छी गंद प्थार्ट कर अच्छी जड़ो पॉर फब टारा है मिझाद ज developers अजाख संगाने लुग नहां भुग लादार शिलारा दे 9- Dakar भटातवरा ले टेम! Is-च्रादा प्रीक लादा शिलिल प्रीफ प्रभाइब कर दो प्रपद रखुआ कर दो भाइब कर दो कर दो रखुआ प्रफुआ प्रफुआ यह दू यह सर TS-10 GK 2636 नंबर प्लेट चेक करो जी, ये हुंडाई वाइट सोनाटा की है बेकम पेट की तरफ गई है, अभी ताज कृष्छन सिगनल क्रॉस की है इसे ट्रैक करके जल्दी से बता हूँ शो सर, वन मो ठिंग, इंडिया में बेरेटा पी एक्स फोर स्टॉम गान किसके किसके पास है, मुझे उनकी लिस्ट चाहिए शो सर, मैं आपको अभी बताता हूँ इसक्यूज मी ये सर, मैं यहाँ चिंटु को पिक अप करने आया हूँ किस ग्रेड में है सेकंड ग्रेड में होगा शाय ठीक से याद कीजिये याद है, सेकंड ग्रेड ही है, कन्फर्म सेकंड ग्रेड की क्लास टीचर तो मैं ही हूँ चिंटु मेरी क्लास में तो है नहीं रिषी, रिषी तो आप रिषी के पापा है, आप से पेड़ी बार मिलकर अच्छा लगा मुझे भी अच्छा लगा वो देखो, वो रहाँ आपका रिषी ओ हाँ थैंक्स, वो युलिफम में था न इसलिए पैचानने ने पहे अरे, तुम यहाँ खड़ेव तुमने मुझे देखा तो पुकारा क्यो नहीं आओ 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 ना क्या वा रिषी, नाराज हो क्या गाड़ी में क्यों नहीं बैठ रहाँ इस एवरिफिंग ओल्राइट रिषी, यह अंकल तुम्हे परिशान कर रहा है क्या एक्स्क्यूज मी मिस्टा, हुआ यू यू एंड यू स्केरिंग रिषी अलो तुम रिषी से बात करो, कार में नहीं बैठ रहा है ये लो, बात करो ममी से हेलो आउंटी, रिषी का बोल दो है रिषी के पापा है ओके आउंटी, थैंक यू परिशान मत हो रिषी, ये सच में तुम्हारे पापा है टेक केर रिषी, बाई बाई अंकल आजा बटाजा रिषी का तुम्हारी गल्फ्रेंड है पात साल की उम्र में ही गुल खिलाना शुरू करती है मैं छे साल का हूँ अच्छा, अच्छा, ये लो, चॉकलेट खाओ मुझे नहीं चाहिए तुम्हें नहीं खानी है, तो गल्फ्रेंड को देदो, वो खालेगी अच्छा, गल्फ्रेंड को भी चॉकलेट नहीं पसाँ वो बस स्निकर्स खाती है, फाइव स्टार और डेरी मिल्क में खाती है, रिषी का स्निकर्स, ये निकर है या चॉकलेट है ओ, ठीक है, कल मैं तुमारे लिए दो स्निकर्स लाऊँगा तुमारे लिए एक तुमारी गल्फ्रेंड के लिए आप कल भी आने वाले है, क्या? और पडसों भी आऊँगा कल तुमा मुझे और रिटिका को लेकर एग्जिबिशन जाने वाली है अच्छा, डेट है, मैं लेकर चलूँगा फिर से चोकलेट हाई? पापा ने लिए क्या है ना, चोकलेट हार्ट के लिए अच्छी होती है किसने काहा? यूके के डॉक्टर्स ने ये आगया ना, अब मैं चलूँगा कार को क्या हुआ? हाँ, चोटा सा अक्सिरंट छूटा सा तो नहीं लगता, लगता है चार या पाँच गाड़ियों ने मिलकर इसकी हाँ हाँ, हाँ, ऐसा नहीं है मेरे गिफ्ट की उडिया को तो देखो, उसका सर कहां क्या वह अंदर रखी है ना सच सच पताओ, तुमने तोड़ दीना ज्यादा कुछ नहीं, सिर धड़ से अलग हो गया है वो मेरा पहला गिफ्ट था तुम्हारे लिए तुम्हे तो याद भी नहीं होगा क्यों याद नहीं होगा, स्वाती मैं इसे गोंद से चिपका दूँगा ठीक है, इमोशन्स के तो याद नहीं है ना अब जाने भी दो कॉफी तैयार है कॉफी? नहीं पिनी किया ओ, अर्जंट काम होगा अरे, क्या अर्जंट कुछ अर्जंट नहीं है आता हो ना चलो ना, पीते है बेठो कॉफी लेकर आती हो शहर के वेंकट रुमन कॉलिनी के तिरंगा अपार्टमेंट में एक पचास साल की औरत की कत्लिकी खबर आई है इस घटना की ताजा अपडेट्स के लिए आईए हम चलते हैं अपने रिपोर्टर रमेश के पास हाँ, हलो नंबर प्लेट फेक है सर कार को फॉलो किया था यस सर, बेगम पेट और से कंतराबाद के बाद मेडिकल सिगनल के कैमरे पर आखरी बार देखी गई ठीक है, कार की डिटेल्स फॉरण डिपार्टमेंट को भेज दो और उस कार के ड्राइवर का भी पता लगाओ उस रूट के सारे सिगनल्स के कैमरा की फुटेज अपने डेटाबेस पे सर्च करो इसको हाई प्रायोरिटी केस की तरह देखो हो जाएगा सर गन ओनर्स की लिस्ट मेली एक नट सर सेंट्रल ब्यूरो को हाई प्रायोरिटी रिक्वेस्ट भेज दिये सर जवाब नहीं आया ओके फॉलॉउप करते हैं तुमने बुलाया हाँ नई स्वाधी एक चश्मदीत कवा हमारे साथ मौजूद है जो इस बिल्डिंग के वाजमेन है आईए हम उनसे बात करते है उस समय यही वाजमेन ड्यूटी पे थे कोई गन बगेरा देखी थी नहीं जी नहीं देखी वो किस तरफ भागा था आव मार्केट की तरफ भागा था शेखर यह समझ में नहीं आता यह जा रहे हो देखो मैं भी पुलिस तो पुलिस तो पुलिस की आईडी का है आफिस में छोड़ के आया हूँ चलो जाने दो यहां हर कोई खुद को पुलिस वाला या फिर विदायक का भतीजा बांजा बताता कैसे विश्रास करें आईए सर आने से पहले बता देते ते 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 अचा सिचुशन क्या है पुलिस को किस ने इंफर्म किया है वो वहां बैठी है हम दोनों मार्केट से लोट रहे थे मैंने घर पहुचकर देखा कि हमारे सामान के जोले बदल गए थे मैं वापस करने गई तो देखा दरवाजा खुला था और वो जमीन पर पड़ी थी हर जगा खुण ही खुण मैंने तुरंत वाच्मेंट को बुलाया और उसी ने आपको कॉल किया बस अतना ही तुम्हें घर जाकर वापस आने में कितना वक्त लगा बता सकती हो ज्यादा समय नहीं लगा था सर लगता है यह चोरी का मामला है घर की मालकिन को देखकर उसने गोली चला दी होगी कुछ चोरी वोरी हुई है सारा सामान तो तूटा फुटा पड़ा है पर लॉकर नहीं खुला हुआ है अचा गन कौन सी थी? गोली की साइज बताओ शायद 9 mm की बुलेट है सर यह देखिए ओ, विंचेस्टर स्नाइपर शॉट है क्या? येस यही वो खर है यहां से इस खर की हर हरकत नजर आती है एक औरत को मारने के लिए दो गोली है वो चाहता तो सीधे आटो में भी गोली मार सकता था वाह उसने गोली क्यों नहीं चलाई इतना तैह है के घर में कोई और भी था वो कुछ ढून रहा था तो यह गोली उस आउरत को नहीं मारी गई यह उसके लिए थी जो घर में भुसा था यह जो बएं कि ढूँ कि अभी कि आ जिए कि कि अभी बिलकित कि आ जो जो अभी आज़े हम झो आज़िए कि अभी कि अभी कि कि आरो कि यह नदे है कि अभी प्रिम हुई वाँ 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 एक और कोली हलो 10 करोड कम नहीं हो सकता लोग मेरी जान के पीछे पड़े हैं सौधा मंजोर है या नहीं हाँ नहीं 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 अफिस में नहीं किसी पब्लिक क्लिस पर कमान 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 ठीक है यादो यादो खर्च किये गए हैं पता रही क्यों यादो तुम आगे पताओ इस आदमी का नाप याकूबली है एक शाप शूटर है और ये बड़े लोगों के लिए ही काम करता है 2009 में इसके मर जाने के बाद फाइल बंद हो गई थी यह सॉफ्ट्वेर बिलकुल नया है ओके याद आओ यह इंफोर्मेशन किस ने थी जीब सेंट्रल बीरो के सीक्रेट ऑपरेशन के हेट चहान ने यह अपडेट दिया है कि यह आदमी 9 सेप्टेंबर 2009 में मनिपाल इंस्ट्यूट के धंगो में मारा गया यह चहान वही है जो घूस खाते है यह वही चहान है सर देखिए अभी तक जिन्दा भी है सर को सकता है नो सर, हमने इस विंचेस्टर गन की डेटेल भेजी थी पर सेंट्रल भीरो से अभी तक कोई जवाब नहीं आया यह सेंट्रल भीरो वाले तो मैं गधे ही समझते है रुकब मैं बात करता हूँ शेखर कुछ इंट्रेस्टिंग इंफरमेशन आईए वह फाइल दिखा ना सर यह है यह पिक्चर दो दिन पहले दाजलिंग की है यह दोनों वही है यह सर हमारे लोगों ने इसके पिक्चर तब निकाली जब भाग रहा था यह लड़का कौन है पता नहीं सर इसके हुट की वज़े से इसका चेहरा साफ नहीं आया तो क्या इस लड़के का पीशा किया जा रहा था हो सकता है इसी बात के लिए मैने तुम्हें 31 मिस कॉल किये थे 34 मिस कॉल थे सर वो अरत जो आज मर गई वो दो दिन पहले दाजलिंग थी या उसकी ट्रेन और होटेल की बुकिंग यह भाग रहा था उसे भी नहीं जानते जी और ड्राइवर के बारे में भी हम कुछ नहीं चानते तीसरा लड़का जो डाजलिंग में था उसका क्या उसका भी कुछ नहीं पता तो याकुबली से शुरू करते हैं याकुबली आखिर में आया क्यों 2009 के बाद ही वो क्यों दिखाईगी है मेडचल के बाद वो कहां गया आखिर वो लोग इस लड़के को क्यो मारना चाहते हैं इसे गन कहा से लिए या दो मुझे इसके डार्जिलिंग वाले फोटो देखा स्टाप स्टाप वो बैग आए ये वाला जरा इसके गले पे जूम करो येस ये क्या है सर्जिकल प्लास्टर लगा है सर्जिकल प्लास्टर गले पे क्यों लगा है हाँ हाँ आदराबाद के पिक्चर्स दिखाओ आए ये वाला जूम इन ने यह नहीं, नेक्स्ट, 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 यही बना, अब जूम करो, और, और करो, अब इसे क्लीन करो, इसका हाथ दिखा, जूम, स्टॉप, स्टॉप, अब इमेज को क्लीन करो. सर ड्रग्स पक्का नशेडी है यह अब यह हाथ में इंजेक्शन लेने के बजाए सीधा गले की नसों में लेने से काफी जल्दी जड़ता है फिलाल हैदराबाद में यह ड्रग्स का हा मिलते हैं सर, ऑपरेशन के बाद तो सारे खरीदारों और बेचने वालों को सफाया हो गया है। खरीदो फरुख्त करने वाले तो आते रहेंगे और जाते रहेंगे। लेकिन ब्यापारी तो वही जमे रहेंगे। महत दर्द होना है। मैत खरीदने के लिए याकुब कहा जाता है। सीता फार्मर्दी सर, वाइट हुंडाई सोनाटा आपके पीछे खड़िए। असका नमबर प्लेट देख सकते हो क्या है। नो सर, नहीं दिख रहा है। एक मिनट उक्या सर। बंपर का बाया है इससा दिखा सकते हो। कुछ नहीं यह साथी। ओके, असे वापस लेगा। शिट! क्या हुआ? वो यही है। कहा है वो? आपकी कार के बगल में। क्या है। ड्राइवर एक पांड देना? मेना दू मेना क्यू दू मीठा, मीठा देना सर, अगर ड्राइवर यहां है, तो याकब कार में हो सकता है। नहीं, वो नहीं आएगा। ड्रोन वापस लेगा। ड्रोन वापस लेगा। एक स्पेशल मेनाक्षी यहां रेबन का नया मॉडल है, कली मार्केट में आया है। बस दो हजार सर नहीं बोला ला। शोरूम से भी सब्पाई है। और रहे। जितना फड़ फड़ाएगा उतना ही टाइट करेंगा। जुपचप खड़ा रहे है। यह तो मरेगा तू तलाशी लो वालट नहीं है क्या? नहीं है सर ओ, ड्राइविंग लाइसेंस सब कुछ चेक करो नाम क्या है तेरा? वीजे एंथनी जलो टीके मान लेते हैं जलो टीके मान लेते हैं डिविया खुल के देगो यस सर हुम् क्या भाई उस देन गाड़ी ठोकिया निकल ली है अब उसे ठीक कौन करवाएगा सॉरी सॉरी या नि सॉरी से काट ठीक हो जाएगी क्या चल बेरेटा पी एक्सपोर स्टॉम तेरे बास यह गन है न दरसल तेरे छोकरे ने मुझे पताया कि तो यहीं मिलेगा विजे एंथनी नाम जानता है न नया मॉडल चला कर दिखाऊ लेकिन यहाँ चलाना मुनासिब नहीं क्यूंकि यह पब्लिक प्लेस है न खाब खाब भगदण मच जाएगी नजर घुमा तेरे चारों तरफ फिल्डिंग लगी हुए शराफ़स से गिलास नीचे रख और चुप चाप मेरे साथ चल हम आराम से बैट के बात करेंगे में लंगे लार हुए आ कि दो आखते खिए बो कि घो रखते ओटकि और दे, जुआ कि जट आKKK, पार्णी help बढ़ कि प्रॉब्सेच हूंने कि अधिन्टिक लग सबक्षा-क लग करिकनास कोई और समें दिस को विशने हूंने हैं यो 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 हुआ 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 कि जम करृ inheritance कि पर नहान हो कि जम भर जिए कि अ मिए इंस का कि रुर ते बार आञा कि परे प्लेंब सर, वालेट, सेल फोन्स और रूम की और कुछ नहीं है, सुछ बस इतने हैं, हाँ सर, ओके, इसके रूम की तलाशी लो, ओके सर, सर, इसका के तर, इसके फोन को भी अनलॉक करो, जिससे बता चले कि वो यहां क्यों आए थी, मुझे रिजल्ट चाहिए, ओके, अभी करता हूँ, ओ, और बहुता है, आए, और हुझा है हो, वल्थर स्नॉपर, बस यहीं मिली है, सिर, सर व्थियां कि झॉर्च, był Sweden What a किसी मिलाए, सिर फोन में कुछ मिला ने, आणारा ओ मैं आणराओ मैं यह दोनों फोन्स इंडिया नेटवर्क के नहीं है, तोनों सिंगापूर के नमबस हैं, वियाईबी कनेक्शन्स, दोनों फोन्स में कुछ भी नहीं मिला है, खाली है, इसमें नमबस सेव नहीं किया गया है, सारे डेटा डिलेट कर दिया गया है, लेकिन सर, याकुबली के फो एकल आपक या कॉट वर्ट काल जानी एकड़ा जानी के बारे में और विजय एंफ़नी के अपकड़ाइए टीक ही आपने एक्छे को फॉरन बुलाओ और सब लोग जल्दी सो ऑफिस में यह श्रॉप आज यू कन सी सर, वो कोड़ वर्ड में अपने इंफोर्मेशन पास कर रहे हैं, उनके कम्यूनिकेशन सिस्टम्स बहुत हाई टेक हैं, और लेटिस्ट टिकनॉलोजी के वेपन सिस्टमाल करते हैं, वो लोग हाईली फंडेड हैं, कोई बहुत बड़ा हाथसा होने वाला है, इन कोड्स को कैसे क्रैक कर सकते हैं, सर, इनक्रिप्टेड मैसेज को तोड़ना बहुत मुश्किल भी नहीं है, इसमें सिर्फ इंग्लिश के वर्ड्स ही नहीं होते, इसमें अक्षर या नमबर्स ही नहीं, डॉट्स और डैच लगाकर ऐसे सीक्रेट मैसेज इसको चिपा द नमबर है पर दोनों एक हैं, वैसे ही ये दोनों भी एक जैसे हैं, इंग्लिश के अल्फाबेट से छपिज और नमबर्स हैं दस, मेरा सौफ़ए डिक्शनरी में से हर वर्ड को सर्च करेगा, सो ये कोड टूट जाएगा, कितना टाइम लग सकता इसे, डिक्शनरी में 10 ला मेरे साथ, ये सर, हम खोच कह रहे हैं सर, कोड्स क्राक हो तो पता चले हैं, इन पर भी भरोसा नहीं कर सकते हैं, चलो इसी पर आजसाफ करते हैं, ये सर, जी बराक हो, ह२च वा पर वैं, जी वारा कुर में सर वडस करते हैं, प्रें कितन pesticो करतित, फट्क्ति करते हैं, अर्ण लिएकि करते हैं, जाएकियां, और वुढू पाफ़। ल cents, श्युझ करते है, ऍले कित्या है कि तो ये किया है, ह वाएकि जार पाख़itu। तीसरा मेसेज पर चल गया है तोग जाए सर तीसरा मेसेज अलफबेट नहीं है नमबर है अच्छा ये कैसे कह सकते हैं इस कोड के हिसाब से जो वर्ड बना है वो ए-च-ए-ए-ए-ए-ए-च-ए इंग्लिश डिक्शनरी में ऐसा कोई वर्ड नहीं है सर लेकिन इसका नमबर आया 0800-080-120-17 इसका कोई मतलब नहीं निकलता है इसे दो-दो में बाट दो फिर भी मतलब नहीं निकलता है अकाउंट नमबर बहुत छोटा है फॉरेंग का अकाउंट नमबर या दो चेक करो इसे चार-चार में बाट ओ ये तो आज है और घड़ी में डिल बच चुका है और पहले के चार नमबर टाइम सुबा के आड बजे आज ऐसा क्या होने बाला है इतनी सुबा आप लोग उमीद मत छोड़ो लगे रो बाकी दो कोट्स को भी क्रैक करो ये सर्थ सर टाइम कम है विजा अन्थनी से उगलवाते हैं नहीं साफन वो उगलेगा नहीं प्रेंड है वो माईश सिस्टम को बिग स्क्रीन से कनेक्ट करो सर हो गया सी थ्री एच सिक्स अन्सिक्स ओ सिक्स ये क्या है इसे बड़ा करके दिखाऊ साइकलो ट्रामिधलें ट्रिनितरमन बॉब दोस्तो एक बाद फिर से सोच लो इस Information के P-Ship क्या है? कोई Bomb प्लांट कर रहा है उसका टाइम क्या होगा? सुबाँ आट बजी सर कहा प्लांट होगा? कैसे प्लांट होगा? क्यों प्लांट होगा? कौन प्लांट करेगा? इन सब सवालों के जवाब मुझे चाहिए, इमिजिटली, टाइम नहीं है, बचे हुए कोट को क्रैक करो, जल्दी सर, हाँ सर, हमें इसे युद्धुस्तर पर देखना होगा, पुलिस प्रशासन को बताना होगा, जिससे शेर बर में खोज की जा सकी नो, नो, हम यह नहीं कर सकते शकर, पर क्यों सर, क्योंकि हमारे पास पूरे इंफोर्मिशन नहीं है, पता नहीं यह खबर पक्की है भी या नहीं, सर, याकोबली पेशे बर खुनी था, यह आप भी जानते हैं, हाँ, मुश्किल से हमारे पास तीन घंडे हैं, जब यह पता ही अब ये क्या आगया है? PIN CODES? डोर नंबर मुझे नहीं लगता कि वो डोर नंबर है मैं गोगल पर चेक करता हूँ कॉलनी? डारेक्षिन डारेक्षिन? यो मेन लॉंगिटूट्स अ लाटिटूट्स हो सकता है सर जल्दी से सर्च करो और स्क्रीन पर लाँ यस सर चार मिनार सावंत यादो सावंत यादो फॉलो मी सर सर टीम रडी है सर इस एरिया के दो किलोमेटर के दाएरे में बं कहीं भी हो सकता है एक घंटे का बक्त है हम इतरे कम टाइम में इलाखा खाली कैसे करवा सकते हैं एक काम करो बोलिये सर लेको इस इलाखे में काफी भी भार है हमें इस पर पूरा फोकस करना एक एक गाड़ी को चेक करो हमें एक एक गाड़ी को चेक करना होगा यादर विक चाय बोलना प्लीज सर पार्किंग लॉट की एक भी गाड़ी बचनी नीचे एचोटू तीन चायला चल चल है वा क्या कर रहा है तू करेंट लग जाएगा पढ़ने से ढरने लगता अबे पहरा है क्या साथ चाहे साब आई दे अरे सुनो यह बैनर क्यों बांद रहे हो यहां पर दिखता नहीं है क्या पार्टी का बैनर है आज रैली है रैली? किसकी? प्रताप रैड्डी की रैली कितने बज़े होगी? दस मिलेट मेशुरू हो जाएगा यह जल्दी का टाइम नहीं है सावन, नाशनल पार्टी के प्रेजिदेंट प्रताप रैड्डी की रैली है तुम्हें पता ना? हाँ, जानता हूं सर ओ माइगाड येस रैली के वक्त जब बांब ब्लास्ट होगा तब तो कुछ लोग मरेंगे लेकिन इस भगदड में जो लोग कुछल कर मरेंगे वो कितने सारे होगा ये कहीं टर्रिस्ट अटैक तो नहीं है वो कभी लोकल पॉलिटिकल रैली को निशाना नहीं बनाते और वो ना ही किसी पेशेवर को काम पर लगाते पॉलिटिकल असाइसिनेशन प्रता प्रेडी का आई डूंट लेकिन आमेर रैली शुरू होने से पहले बाउम को ढूनकर उसे डिफ्यूस करना होगा टाइम कहां बचा है सर लेट स्पिट आप तुम दो लोग को लेकर पता करो कि रैली कहां से शुरू होकर किन-किन रास्तों से जाएगी उस रोड का चप्पा चप्पा चान मारो ओके से, कम ओन, मूव यह बॉम स्कोट कब आएगा? जी, बस तस मिनिट में सर तस मिनिट और? यादा हो अगर बॉम प्रताप रडडी को मानने के लिए लगाया है तो कहां लगाया गया है, जिससे टागेट मिसना हो? कम आगे जाकर चप्पे-चप्पे की तलाशी ले लो, समझे? सुनो, क्या हो रहा है यहा? रिपयर का काम चालू है साथ कितने दिन से चल रहा है? करीब एक महिना तो हो गया हम पोलिस हैं, चेक करना है ठीक है साथ ए महेश, उपर आजा सुनो, यहाँ पर चेक किया करीब। कर दो नहां करें लुए नहां कर दो एप जो एप लुए पर खाया है बंब ऐसी जगे लगाया गया है जहां से टार्गेट मिस्टाँ जानी पैर के नीचे मेजर दिलिप शर्मा, बंब स्कॉड्ड कमांडर मद्रास रजिए शेकर, असिस्टंट कमिश्टर रहना ही है मैंन होल मैं बंब है ठीक है जाद उसे फारन हटाओ या इदिफ्यूस कर दोन वरी सर्विल ट्राया बेस्ट ओके गाया शूट आप यह बंब रिमोट से ओप्रेट करने के लिए डिजाइन किया गया है रिमोट का दाइरा कितना है लगबग थाउजन मीटर का है तमाके का असर पांच किलो आडियस के साथ यह लिक्विड नाइट्रोजन पांस्व मीटर तक असर करेगा ऑग गाड़ इसे हटा तो सकते हो न सावंत यह सर बोल रहा हूं सावंत बं मिल गया है थैंक गॉड तुम्हें काम करो बाकी टिम को अलर्ट कर दो ओके सर रैली के थाउजन मीटर के दाएरे में अगर तुम्हें कोई संदेगदाद में रिमोट जैसी चीज के साथ दिखे तो उसे अरेस्ट करो और मुझा है चलो आगरी किलो चलो रैली मैन होल के ऊपर जब पहुंचने वाली होगी तभी बॉम ब्लास्ट होगा यानि रिमोट कंट्रोल ऑप्रेट करने वाला यहीं कहीं आसपास होना चाहिए हालो हालो क्या सर आपुझे सुन रहे हैं हलो है चलो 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 क्या सर आपुझे सुन रहे हैं या तो फिर कोई रैली के वहां पहुंचने की टाइमिंग उसे बता रहा होगा इतो या पुकादी कि वहां पुकादी बढ़ से था ने है अदू करें खूपकर था तो वो कई रिमट को अधे पर यहार रिमट कर दो बोल किस से बात करहा था दो वहां वहां किस से बात करहा था? फिसकापों चेकाइ अनो नमासे आपा पुर को नेवो पुर को ने रभाप जल दी बता इसके लाइट बंदो किया बोल रहा है बे बैटरी चेंज कर बैटरी चेंज कर लेकिन यह तो बिल्कु ठीक है पता नहीं चल रहा है क्या हो रहा है अरे बैक अप चिफ डाल कर देखो है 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 रोको गाड़ी गड़ी रखो रोको गड़ी रखो तुम मरना चाहता था रहा चल चल मरते हैं सब साथ में चल जुक शुक सुनो लोको सर वह यह नोन नंबर पता कहा है वह पता वह फोन रिसीब नहीं कर रहा है अरे यार एक काम कर तू रेड़ी रख बोल सफेद वैंद माजिद के पास खरी है इसको पुलिस वैंद में ले आओ सावन सर रिमोट की लोकेशन मिल गई है टीम को लेकर पहुचो ठीक है सर मैं पहुचता हूँ बोल आढा माँ कर दो कर दो कर दो करन दो कर दो कर। कर दो दो यह तो डार्जिनिंग वाला लगता है इसे याँ कुछ मानना चाहता था और प्रताप के पीछे भी वही लोग है हटता है यह झाल तक्त करppers एफ करेये अपोजिशन पार्टी लीडर प्रता प्रेडी को बॉम से उड़ाने की कोशिश इस दुरगटना से वो बाल-बाल बचे चार मिनार इलाके को भारी बम विस्पोर्ट से बचा लिया गया नैशनल इन्वेस्टिगेशन एजनसी के ऑफिसर चंदरशेकर की सूज बुज़ाट पूर्ती की वज़े से ये दुरगटना टल गए टीवी फाइफ के पास इस गटना की एक्स्क्लूसिफ फुटिज है कुछी दिनों में होने वाली असेम्बली इलेक्शन में अपनी सीट के लिए प्रचार करने विपक्ष के नेता प्रता प्रेटी ने सुबा आट बजे के आसपास रैली निकाली थी जिस पर बम से हमला होने वाला था इस गटने के सदमे में आए विपक्ष के नेता प्रता प्रेटी को सीने में दर्थ के शिकायत के चलते होस्पिटल में भरती किया गया है ये केस नाशनल इन्वेस्टिगेशन एजिंसी के हाथ में है एनाए ने एक ऐसे आदमी को पकड़ा है जो इनके संपर्थ में था ये खबर हमें सूत्रों से मिली है इस वक्त उससे पूछता जारी है उसके बारे में सारी जानकारी गोपनिया रखी गई है प्रता प्रेटी के प्रेस मीडे चलते हैं अंदर बेश दू मीडिया और पार्टी मेंबर्स की भारी भीड जमाल है वो मुझे मारना चाहते हैं क्यूंकि मैं अन्याय के खिलाफ आवाज उठाता हूं अगर मेरा खून बहने से इस देश में जरा सा भी बदलावाता है तो आई एम रेडी डॉक्टर मेरा खून निकाल लो और उस खून को नीम वाले खाद में मिला कर इस देश के खेतों की मिट्टी में बिखरा दू क्या है सर क्या आप उस बारे में जानते हैं इस बात को कौन नहीं जानता इस साज़िश के पीछे कौन है मैं नहीं बताऊंगा रूलिंग पार्टी को इसका जवाब देना होगा अगर इसके बाद भी आप लोग नहीं जागे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि कल का सूरज आपके लिए आखरी सूर्योदय होगा आखरी सूर्योदय सुबा होने से पहले आपके पैरों तले की जमीन थर-थरा उठेगी भूकम बाजाएगा ओक्सीज़न क्या नेक्सलाइट और टेरोरिस्ट की वारदाते केवल रूलिंग पार्टी की वज़ह से है इसका कोई सबूत है आपके पास जिन बे सहरा लोगों के लिए मैंने अपना चीवन दाऊ पर लगा दिया ये मकार लोग मेरे साथ उन्हें भी मारना चाहते हैं इससे ज्यादा क्या सबूत चाहिए आपको मेरे प्रान ही मेरा सबूत है मेरा धहर ये यहि मेरी पूजी है क्या सर उन्हीं आप इसका जिम्मेदार मानते हैं प्लीस इनकी हालत ख़राब है आप लोग भार जाएए तुम्हे उस लड़के को पैसा देकर फाइल यहां लानी थी तुम्हारी मोटी अकल में इतनी सी बात भी नहीं गुशती जो यहां से आज शाम तक उसके पास जो भी इंफर्मेशन है मुझे उसका प्रिंट आउट यहां चाहिए अब क्या उल्लू की तरह मुझे ताक रहा है चल निकल चलो जाओ सब अपोजिशन पार्टी के नेता प्रता प्रेड़ी ने इल्जाम लगाया है कि रूलिंग पार्टी ने जनता के बीच उनकी पॉपिलारिटी देखते हुए उन्हें जान से मारने की साजिश की है कल सुबा तक उन्होंने रूलिंग पाजी के खिलाफ अपनी हद्या की सबूत पेश करके इस साजिश का परदा फार्श करने का दावाब निखिरा है कॉल मंबई के एन इको असी वक्त आप अधा अधा हुआ कहां छुपागी रखा है मुझे कुछ नहीं पड़ेगा, पिटने से पहले खोलेगा या पिटने के बाद, ये तू डिसाइड कर, या फिर, यादा है, चिंटी, जानता है न, वही जो हॉस्पिटल में यूज करते हैं, चिंटी, जिसे नीचे से गुजरते हैं, छोटी आंता, और किंचते हैं, ओ माइगाड, वह देखने के बाद, चार दिन तक मैं खा नहीं पाता हूँ, सोना हराम हो जाता है, सोचता हूं तो, चीखे सोनाई देती हैं, जैसे, किसी की जान निकल रही हो, इसलिए, उसके मुँ में कपड़ा ठोस देते हैं, और अपने कानों में रूई सब सेट हो जाता है, एनिवेस, मुद्दा यह है कि तुम वो इन्फरमेशन सीधे दोगे या तड़प कर दोगे, फैसला तुम्हारे हाथ में है, सौरी सर, ये क्या है, ये क्या चल रहा है, वट इस दिस, मेरे विनाव मेरे क्लाइट से पूछताच कैसे कर सकते हैं, इसने कानूनी अधिकार बताऊं या कॉंस्टिटूसर राइट बताऊं, लॉयर को क्लाइट से मिलने का अधिकार है, समझे की नहीं, मैं अपना काम करूँ या तुम्हारी कानून की क्लास लूँ, बोलो, मैं दोनों के लिए तैयार हूँ, इंडियन पिनल कोर्ट के चैप्टर व बुलाया था, और वो तुमसे पार्टी के लिए कुछ वीडियो शूट करवाना चाहते थे, और इसके अलावा, पार्टी के एजंडा और एम और काम से तुम बहुत प्रभावे था, आप कौन है, मुझे बॉस ने भेजा है, बॉस? अब क्या बताऊं, ये जानकर तुम क् आज उसने तुम्हें रैली में मिलने के लिए बुलाया था, इसलिए तुम वहाँ गए थी, ये है पार्टी के शोशल मीडिया कैम्पेइन के लिए बनाया गया पी-पी-थी, जो तुमने बनाया है, और ये है तुम्हारे और पार्टी ऑफिशल के बीच मेल पर हुई बात हमारा लेना देना अधूरा रह गया था, हाँ, तो दस देना है, अपना अकाउंट नमबर और कंट्री कोड बताओ, अभी ट्रांसफर कर दो, दस नहीं, अब पच्चीस देने होंगे, पच्चीस क्यों, हमारी दस की बात हुई थी थी ना, तब मैं पकड़ा नहीं गया था उसकी तुम फिकर मत करो, कल तुमारे पास पासपोर्ट सिंगापूर की फ्लाइट टिकेट होगी, वो सब हम अरेंज कर देंगे, सही है, ठैंक्स, लेकिन मेरा प्राइस पच्चीस है, मेरे पास जो भी सबूत है उसकी किमत, आप अच्छी तरह जानते हैं सर, पंद्रा ले हो गया, ओके, लोकेशन, सुल्तान बाजार पोलिस टेशन से आगे तीसरी कल्ली में पाये मोडना, वहां बड़ा पुराना गेट है, उससे आगे बढ़ोगे तो एक जैन मंदिर मिलेगा, वहां से राइट ले लो, लेफ्ट में कस्तूरबा कलेक्शन को पार करने के बाद, एक पुरानी बिल्डिंग पर हरी सिलेक्शन का बोड लगा हुआ मिलेगा, वहां दर्वाजे पर एक घंटी लगी है, उससे दबाना मत, दर्वाजे पर कुंडी है उसे दो बार कर खटाना, फिर तीन बार और, उसके बाद पूछना, राशिद सुल्तान है क्या, बोलो, 87U420280, ऐसे, तुम्हारे बंदों को चैनीज आती ही क्या, सॉरी, पहले लेटर को चौथी पॉजिशन पर है, दूसरे लेटर को भी चौथी पॉजिशन पर है, चौथे को तीसरी पॉजिशन पर ले जाओ, और पहले को दूसरी पर लाओ, क्या करे लेटर को चौथी करूम्हारे भी Mind Chairman and the क्याक साथ मोथी पॉज मोथी मोथी पॉजिशन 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 पॉजार मेड़ी पॉज़ए, क्यांदेदा स्चौथी पॉजिशन में जोड़गी तुज़ियए, सर वो लड़का यही है सर उसकी डीटेल्स कमार्णिक ऑफिसर शेखर के पास हैं नाकपूर सर कल सुभई सर अगर आप बुरा ना माने तो नाकपूर ही क्यों सर सर यह सर सर शेखर को ही क्यों सर क्योंकि उसको ठीक है अल्राइट सर एए शेखर का है अच्छे से जाना है मैं फ्रस्ट आया ओके सर हम आफिस जारे है अगर नहीं जाओंगा तो मुझे मार दो गया तो नहीं बहुत मार देंगे हम एए रोगररररररररररर यह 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 इमेरे फ्रेंड प्रकाश है रकाश तुम चानते है एक्स हजबंट आपसे बड़ अपके बारे में एंसर बच्छों को देखती हुं तुम लोग आपस में बात करो कहां सुना सवी तुमने काफी सुना किस से सुना था आपके बारे में बढ़ी उदासी महसु सुना तुम्हे इतना उदास होनी की ज़रूरत नहीं है थो मारा डिवाउस ना हुआ और ना होगा व प्यार की ताकत सच्छा प्यार आज़ अचल मिलता क्या है सब ऑन लाइन लग क्यों सावन सही कह रहा हो ना मैं अच्छी कॉमेडी करते है तुम्हारे एक्स तो बड़े मजागिया यार इने कॉमेडी भंकस में भेजना चाहिए लाकर कोई फाइदा नहीं इनकी चॉइस थोड़ी अलेग है ओ चिंटू नीचे रखो उसे दो बाते हम पहला मैं इंका इ कुकिंग फुड फिशिंग फिश दांसिंग डांस और भी बहुत कुष्छी स्वाथी फुल पैकेज दील है नहीं अच्छा अगे का के प्लान है नया खर ढून रहे हैं और ऑफिस से फोन आ रहे हैं बोलो आ रहा हूं यार कोई मेरी हेल्प करे का प्लीज आ रहा हूं किसर मैं यहीं रुकूंगा मुझे कोई काम नहीं है तो दिखी रहा है जाओ कुछ खाओ पियो सो जाओ शर्मा अब रात को अंजान आप्मियों के सथ नहीं जागा अपना ही आप्मी है छोड़ देगा असर बिलकुल मैं छोड़ दूंगा तुम्हें बिलकुल सही सलामत ग प्रकाष कहा है उसे कोई अर्जंट काम आगया चला गया वो थैंक्स किस लिए चिंटो को एग्जबिशन में ले गया इस लिए अरे चोटी सी बाती है मैं तो से रोज ऐसी जगों पर ले जाना चाहता हूं वो जाएंट वील, हेलिकॉप्टर और बाकी जुलों पर बैटक उसे बड़ा मजा है घर में और कोई काम हो तो बताओ ना घर का घर में जाड़ लगाना हो तुमारे हाथ पर दबाने हो बस आजी पूछ तुम जो कुछ भी काओगी में करने को तैयार अचानक तुम ही यह क्या हो गया ऐसे सर कौने वे अरे तुम उसे चोड़ा नहीं किया उनकी अपनी कार थी तो वो उसी में चले गए सर क्या हुआ मेरी मुसीबत सम्झी ना सर वो फोन पर चिला रहे हैं प्ली सर जल्दी चलिए ठीक आता हूं थैंक्यू सर मैं जल्दी आहूंगा क्या दो सर काई वो शिफ्टिंग सेल मैं सर वहां क्यों पता नहीं सर किसी को शिफ करना है साइब सवाल पूछने के लिए माना किया है किसके शिफ्टिंगे सर ओ शिखर बड़ी देर से तुम्हारा यह वेट कर रहा था बैठो यादो किसी की शिफ्टिंग की बात कर रहा किसे और कहां ले जाना सर नागपूर लड़के को ले जाना तुम्हें उसे भाँ हैंड़ोवर करती तुम्हारा काम खत्म आप मजाग करना है क्या मैं नहीं ले जाता आपको जो करना है करो तेखो मैं क्या कर सकता हूं मेरे बश्च में कुछ नहीं जिंदगी में ऐसे पल आता है क्या है नाटक के डालोग पूर रहे हैं क्या अब ये मत बोलिए का कि उपर से ओडरा है ये लो नहीं पीना है सर प्यो नप्यो तुमारी मर्जी ऐसी बाते हम अफसरों की जिंदगी में हूती ही रहती हैं कमान पीलो काना नहीं चाहिए ये बताई ये आउडर स कहा स अरे बताया ना वो वो है अरे सर अब हर बार क्यों जुकते हैं क्यों होता ऐसा हमने एक बार एक को पकड़ा था वो बांगलादेशी स्टीपर सेल का एक बड़ा आतंकी था तब इस CBI के चोहान ने फोन किया उस ते का कि प्रिज़नर एक्सचेंज में उसे वापस बांगल होगी तो क्या करोगे तो सर आपकी बात मेरे पल्ले नहीं पड़ती है शेकर शेकर सब कुछ इस फाइल में सर अलो सर गुड मॉर्निंग झालो सर चाहिए क्या झालो सर अलो सर आपकी शील कर तो सर दॉड प्राइए कर दोरीपकी नहीं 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 कि प्रण्वे कर दोड़ती है तुम दुरों जाकर मेरी कार में बेठों जाबी कौन हो तुम प्रताब रेड़ी के पिये से तुम्हारा क्या रिष्टा है विजे मालिय से लेकर ए राजा तक सभी बड़े लोगों की केस यही वकील लड़ता है वो तुमसे मिलने क्यों आया था ये लास्ट और फाइनल क्वेस्चिन तुम्हारी जान के पीछे कौन पड़ा हुआ है जान के आप क्या कर लेंगे सर हमारे नागपुर पहुंचने से पहले मैं यहां से निकल लूँगा मैं किस देश में रहूँगा मुझे खुद को ही नी पता जल्दी ही लोग भी मुझे भूल जाएंगे आपको भी नया केस मिल जागा केस खता सिंपल बोला था ना सर वो लोग आगए गाइस हम पर हमला हुआ है हमें जल्दी निकलना होगा किषऑ मुझे तर विया ॉर्य है ॉर्य रूं यह लोग, प्रताब रेड़ी के लोग है ना? शिट! नहीं! जढ़ोग वोग प्राइब वख झार रेड़ी लेड़ी थाइब लेड़ी शीन झार समन अऌगे हैं सो को अचर्छी नविल दुट घजी जए को अबने टीक एंधें सेवाराइब पराइब इंद पराइब टीक एंद? एंद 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 कर दो पट प्रिया का जए हुआओ कर दो रखना है झ присब खूर गियुझस अभाई नहीं से जरे एत jest किया मैं प्यूदीं पर हम अ बराव नही में परेंगे लिक जुँदात कर को कर दो जो कर का क के लPad सर, क्रेन आगई यह. में चुछ आपरा ही, मॉट करना हैं, दो घरी, तो जाने हैं, मॉट कोछ और में तो भी लग। थेंक्यू सर, मैं तो मरनी वाला था, मुझे पता नहीं था, वो मुझे मार देंगे चला पता कोशे, कौन थे वो लोग, मैं नहीं जानता, बता दो बता दू, बता दू, बता दू, ठीक के बट और मैं सच में नहीं जानता, लेकिल लेकिल लेकिल, मैं सब किछ बताऊंगा, शाहिद उस से कुछ पताचले चल? बताता हूं सब कुछ समझाने के लिए मुझे 1998 सी शुरू करना होगा ए इसना पुराना इतियास बताने की ज़रूरत नहीं है ज़रूरी है सर, शुरूरात वहीं से होई ठीक है भग नाइटी एट में पोखरन अटामिक टेस्ट के सक्सेस्फुल होने की बात यूरेनियम, थोरियम और प्लुटोनियम इनका इस्तमाल देश की निगरानी करने वाले हथियारों में होने लगा इसके लिए DRDO ने एक सौफ़वेर तयार किया ब्लैक जी जिसे इसरों ने पी लवी गरूरा वन और टू से एक सैटलाइट के जरी ओपर भेजा गया सर आपने ही कहा सब कुछ बता हूँ इतने डीटेल में बताने के लिए नहीं कहा था वो चीज क्या थी और कहां से आई और ये लोग कौन थे बस इतना ही बता दो साल पहले डी एई जियो टेक्निकल माइनिंग सर्वे में ये डी एई क्या है डिपार्टमेंट ओफ एटोमेक एनरजी ओ ठीक है आगे बोल एनिवे तुमुलपनली गाउं में उन्हें ग्रेड एक यूरेनियम का बहुत बड़ा भंडार मिला ये दुनिया के सबसे बड़े भंडारों में से एक है ये बात सबको पता है अगर हम यूरेनियम के थोड़ किता के टैप क्यों ही अध्यान से सुनिये यूरेनियम कोरपरेशन ने ग्यारा सो एकट जमीन पर काम शुरू किया जिससे पंदरा एकट जमीन में प्लूटोनियम टू-थरीन खनीज मिला लेकिन उन्होंने ये बात सबसे छुपा कर रखी सर और सारा खेल यहीं से शुरू लोगों को बलाया मतलब यह समझे कि चार हैकर्स को उसने एक सीकरिट प्रजेक्ट के लिए हायर किया उनमें मैं और मेरा दोस्त राजेश में था यह बहुत ही सेंसिटिव मिशन है भारत की सुरक्षा का भविश्य तुमारे हाथों में पी लवी गरोडा वान टू सैटिला और उन्हें भटकाओ दूसरा सिस्टम को हैक प्रूफ बनाओ जिसे भविश्य में उसे कोई हैक ना कर सके याद रहे काम खत्म होने तक कोई भी यहां से बाहर नहीं जाएगा नो फोन्स नो पैंडराइव्स नो परसनल आइटम्स नथेंग पहले स्टेज में जारखन के ज देटा रिप्लिस करने में और सिस्टम को हैक प्रूफ बनाने में दो हफते और उन लोगों को कोड़ सॉपने के बाद हमारा मिशन खत्म हुआ और हमें घर भेज दिया गया वहां से निकलने के बाद भी पूरे एक महिने तक हम पर नज़र अखी गई लेकिन राजेश ने DAE के लोकल सर्वर में एक बग लगा दिया था और उसे अपने कंप्यूटर से जोड़ दिया था जिसके बारे में हम कुछ नहीं जानते थे वो समझ गया कि हमने चाइनीज सॉप्टवेर को नहीं ब्लैक जी को हैक किया है यह ब्लैक जी किया है यह ब्लैक जी और गरुडा स करने के लिए ऐसे विसे नहीं डियाई है अब यह डियाई क्या है अरे या डिपार्टमेंट ओफ एटमेक एनरजी इसलिए तुमें 1998 से शुरू कर रहा था जिससे आपको बास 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 फिर से शुरू मत करो मैं समझ गया यह डियाई है ने तुम लोगों से सॉफ्टवेर है क्यों करवा है यूरेनियम स्मगलिंग को सेटलेट के निगरानी से चुपाया जा सकते हैं स्मगलिंग कौन है वो और कौन डियाई है दो या तीन प्राइविट शिपिंग कंपनी और भी मिली है और हां थुमल पली का लोकल एमेले भी है लेकिन वो इस चीज को बेच किस रहे हैं और तुमें ये सब कैसे पता मेरी बनाईगे इमेज को वो लोग थुमल पली में हो रहे ही अवेद खुदाई को छुपाने में इस्तमाल कर रहे है राजेश ने इसकी सारी डिटेल एक साथ जमा करके एक चिप में कॉपी कर लिया और उसने इस इन्फोमेशन की की क दस करोड मांग ली दस करोड लेकिन तुमने पुलिस को इन्फर्म करना जरूरी नहीं संजा सारे चोरे आपने मुझे पकड़ा पर क्या कर पाएं हां दस करोड कमाने में दस जिंदगे निकल जाती है हम लोग इमानदार लोग थोड़ी हैं लेकिन एक दिन हलो एड़े मु अबी कुछ नहीं बता सकता तो चल जाए राजेश पुलिस को बताते हैं नहीं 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 सब मिले वे कराजा बहुत आजटे ओके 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 आ रहा हूं सुपराज नहीं सुले मिले नहीं सुले मिले नहीं सुले मिले नहीं Rajesh करोड़पती बनने की लालच में राजश तो मर गें और तुमने उससे चिप ले ली पैसे के लिए तुम भी वही खलती कर रहे हो जो उसने की नहीं, उस जिंगुर ने उन लोगों से डील की जो इस घोटाले में शामिल थे लेकिन मैंने उससे डील की जो इसका पूरा फाइदा उठा सकता था मैंने तो वसूल भी कर लिये, दस करोड नहीं पचिस करोड किसने दिये, प्रताप रेड़ी ने उसका क्या रोल है इसमें, वो गोटाले में शामिल नहीं है न उन्हें कैसे पता चला कि चिप तुम्हारे पास है चिप को सर्वर से कनेक किया तो लोकेशन पता चल गई चिप ठाली गई उसे खोजो तो वो लोग डार्जिलिंग से ही तुम्हारे पीछे पड़े वही तो जैसे उन्हें पता चला कि इन्फोमेशन प्रताप रेडडी के पास है उन्होंने उसे मारने की खोशी तो जब तक प्रताप रेडडी वो फुटेज मीडिया को नहीं दे देता हमें चुप रहना होगा लेकिन चिप उसे कल शाम तक मिल गई होगी और वो मीडिया तक पहुँच गया होगा ये हमें कंफर्म कर लेना चाहिए आँ आँ अत्यंत ही नाटी की अधंग से विपक्ष के नेता प्रता प्रेड़ी ने बड़े जोर शोर से गोशना की थी कि वो आज मीडिया के सामने अपनी हत्या की साजिश करने वाले आरोपियों के खिलाफ सबूत लाएंगे और उन्हें पकड़वाएंगे लेकिन वो गायब हो गए हैं कुछ लोगों का कहना है कि वो अपने गाउं चले गए हैं लेकिन कुछ जानकारों का मानना है कि वो मीडिया के डर के मारे अपने ही घर में छुपे हुए हैं बात जो भी हो यह अब उनकी जिम्मेदारी है कि वो मीडिया के सामने आकर अपनी इस बात की सफाई पेश करें सर ब्रताप रेडी उनकी पर पिल्ड़ की साजेश में आपकी पार्टी का हाथ है बताईं सर बताइए ना आप शहार बोत。 रुब्लिंग पार्टी के सीनियर लीडरोण मायनिंग मिनिस्टर होने के कारण आपको जवाब देना ही होगा क्यों जवाब दू? आपके सवालों का या उसके आरोपों का कोई सबूत है आपके पास? सबूत लाईए, मैं जवाब दे दूंगा. अरे बाबा, ये गाओं कौन सा है? अपसराओं का. आज यहां कोई त्योहार है? यहां तो हर दिन त्योहार होता है. अरे भाई लोग, इधर टीवी कि दर देख सकते हैं? आप यह तीव के देखना चाहते हैं, भाई? हमें अर्जंट न्यूस देखनी है. लोग यह तीवी नह हमें यह फोन देखिएं, यह आईफोन एट प्लस है, पेटियम से रिचार्ज होता है. आपको फोन पर टीवी दिखाऊंगा, आपका काम हो जाएं तो बताइएगा. अलो नवस्ते, सर. इधर देखिए, बहुत बड़ी अच्छी से. अज तो बड़ी अच्छी दिख रही ह जाल वाली के पैसे हादी वाली को तो नहीं तो नहीं हो लेकिन आपकी जानी शेकल जानी पैचानी लगती है इसको भी पैसे देने के शेखर वही तो हो नाम शेकर है लेकिन यह तो नाम वही है आप यहां कैसे पेशंट है क्या पेशंट होता तो यहां थोड़ी आता है मैं त टिप भूगे क्या? नहीं जोगे? विए पिलुछ देओगुए थे तोग तुझ गले तुझते चाहिए थे विखा हुट थाुट थैघ कन जूस कई तुमारे कमरें डिए तीवी है क्या? कहा है? तुमारा दोस्त थैगा? वहाँ अंदर नहीं आओगे शर्ड यह सब में बेस्ट है वहाँ इन्हें इसकांट देना हाँ क्यों नहीं तुझे डिसकांट दूद्टों को डिसकांट दूँ मैं आपना धंदाबं कर दूना हट बैंजी टीवी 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 हम तुम कल ही पकड़े ते फिर भी बास दी आहीं आए आदत से मजबूर है फिर से पकड़ाना जाओ इसले शेहर से दो सो किलोमीटर दूर था सेवेंटी परसें डिसकांट ए एक लेने पे तीम फ्री है हमें अजेंटली टीवी देखना है यह किसे के बास टीवी है हाँ टी स्टॉल में टीवी है आठी बली इधे राजाना आता हो टच्छ मेरे ना तू वैसे शेकर साब आप यहाँ पर कैंसर ट्वीक्मेंट लेने आए हैं किया गा गा तूमने तो कहा था के पाईल से सर आपको पाईल से है कि दुरूात तो पाईल से होती है फिर बाद में जाके जेंठी प्ल्ली गाएगा तो चौटी सी गाइड थी उससे चैनल अपता नहीं चला कैसे डॉक्टर हो यार तुम वह ऐसे ही डॉक्टर हो जैसे आप ओफिसर हो कोई पागली होगा जो तुमसे इलाज करवाएगा ऐसे ही समझ लीजिए यहाँ जितनी भीड़ है इससे डबल भार है फिर फिर क्या इनके इलाज में पूरा देन जाता है तुमारे बास और कोई काम दनना नहीं है क्या अभी तो एक काम खतम किया और शाम इनके साथ गाना बजाना भी करूंगा आईये आईये रामो तीन चाय बलाए मार के या बात है लाल लाल में बहुत लालम लाल लाल लग रही है तो जैसा कि आप देख रहे हैं प्रताप रेडी मीडिया से भागे भागे फिर रहे हैं जिससे कई और शंकाएं भी पैदा होती हैं हमारे कैमरामेन द्वारह लिए गए इस विज्वल ने मीडिया में हलचल पैदा कर दी है फ्रताप रेडी क्यों छुप रहे हैं इसके पीछे जरूर कोई रास है इस आद्मीने तुम्हें डबल क्रोस किया ना तुम्हें इसके साथ डील की थी और ये मले की गोद में जाके बैट गया बाहर निकलती ही मारे जाएंगे जरा अपना फोन देना तो, जल्दी आवाज वन वे है, तो क्या बुलती है, वन वे कर दो, जुहे को बार निकालने के लिए बिल में भुआ करना हूँ हलो, शेकर बोल रहा हूँ, बिना कोई रेक्शन दिये, ध्यान से सुनो, बहुत से तोड़े दूर हो जाओ फॉरण मीडिया को कॉल करो, और उन्हें अलाद के बारे में बताओ, और किसी को इसकी पहनक ना लगे, ओके सर, फिर स्वाती को फोन करके बोलना के मैं जरूरी काम से विदेश जा रहा हूँ, इसलिए, प्रिशी को स्कूल से पिक अप करने के लिए नहीं जा पाऊँगा, औ अपने इस काम में किसी को भी इंवल्व मत करना, ओके, ओके, उसकी दूसरी कॉपी है तुम्हारे पास, कॉपी, कैसी कॉपी, अरे उसी हाट डिस्क की, नहीं, एक ही थी, वो उनको दे दी, इतने बड़े घोटाले की तुमने दूसरी कॉपी नहीं बनाई, क्यों, पैसे च आपको इसे पूरी तरह से गवर करना होगा, अपनी टीम को लेकर पहुँच आईए, ओके, आँख, ये लो जल दीजे रेड़ी संजनी खेस खुलासा कड़प पजले के थुमुल पल्ली में यूरीनियूम की खान में अवैत खुदाई इस घोटाले में शिपिंग कमपनीज के साथ प्रताप रेड़ी भी शामिर हमारे सूत्रों के अनुसार इस अवैत खनन में प्रताप रेड़ी का नाम उभर कर आया है इस घोटाले के केस में उनके पीए का भी हाथ है इस केस के मुख्य अभियोग निरंजन अयर की एक्स्क्लूजिफ फुटेज हमारे चैनल के पास प्रताप रेड़ी के खिलाफ निरंजन के पास इस गोटाले का सबूत था प्रताप रेड़ी ने उन सबूतों को खरीदने के लिए निरंजन के साथ एक सौधा किया हमारे पास इस बात को लेकर पक्की जानकारी है लेकिन अब पोल खुलने के डर से रूलिंग पार्टी पर आरोप लगाना शुरू कर दिया है बना दिया ना मुझे घंटा, अब वो लोग मेरी बजाएंगे रिलाक्स यार निरंजन अयर को नाशनल इन्वेस्टिकेशन एजेंसी से किसी और जगत शिफ्ट कर दिया गया है हमारी सूत्रों का कहना है कि इसके पीछे प्रताब रिटी का हाथ हो सकता है इस तरह की सिचेशन का मतलब समझते हो तुम? मैं समझता हू, मैं करता हूँ कर दो कुल पल्ली की बात मेडिया तक कैसे पहुंचे और निरंजन के शिफ्ट के बारे में किसने बताया मतलब वो दोनों मरे नहीं, वो बच गए है और मेडिया की कॉंटक्ट में है मेरा नाम खुलने से पहले उन दोनों को खर्तम करो मैं ठिकाने लगाता हूँ वो अभी भी जिन्दा हैं, तैमिट चपपचपचान मारो मुझे आज रात अपने डिनर टेबल पर उनकी डेट बोडी चाहिए नाँ गो गट इंट इम हमारे सम्बादाता ने इस केस में एक नया खुलासा किया है अरे, तब क्या करा है? वोपजिशन पाटी के लीडर प्रताप रेटी के पी ए का इस खनीज घुटाले में हाथ है प्रताप रेटी के उस के उसके प्रताया जाता है कुमार अरे, ये, जी, जी सर पूरे दस साल तक मैं सत्ता में नहीं था मेरे पेट पर लात मार गया पार्टी के एमेली की मीटिंग कौन लेगा कौन पार्टी में रहेगा, कौन पार्टी छोड़ जाएगा कौन रूलिंग पार्टी में जाएगा, कौन सेंट्रल पार्टी में जाएगा ये सब मुझे साफ साफ पता है लेकिन मेरा पीए कुता रूलिंग पार्टी के सामने दुम हिलाएगा मुझे नहीं पता था तुम लोग क्या घास काट रहे थे सर्थू वो धो कर चला गया मेरे करोडों गए और वो चिप भी चली गई उपर से मीडिया वाले मेरे पीशे नहाध होकर पड़ गए कहां है वो सर हम उसे ढून रहे है वो आज सुबा शम्शाबाद एरपोर्ट पर दिखा था हमारे आदमी फ्लाइट्स की डिटेल्स चेक कर रहे हैं सर सुने मुझे वो चिप चाहिए जी सर और कुमार भी ओके सर पकड़ी से मुझे फोन लेने दे हलो नमस्कार साहब मैं बहुत शर्मिन नहीं हूँ सर मीडिया से मैं बात ही नहीं करूँगा I am sorry सर दिल्ली से कॉल आ रहा है मैं आपको बाद में कॉल करता हूँ ला दे नेता जी अगर हमने फॉरण प्रेस गुला कर इस आरोप का खंड़न नहीं किया तो जनता वही मानेगी जो मीडिया कहा रही है और हमारी बहुत बंदा भी होगी जुनाओ में सिर्फ एक महीना रह गया इस मामले से हमें नुकसान पहुंच सकता अमारे पास जादा वक्त नहीं है प्लीज तीन लसी डॉक्टर यहां क्या देखने को मिलेंगा परिया अरे यहां परिया देखने को मिलेंगी अरे लो आ गई जब टेखने को मिलेंगी अरफ़ा गई स्टर जादादा इस्टर सर्थ पता है सर्थ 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 है कामान से फोन आया थै साहब जी नमस्कार अभी बुलाओं अभी आपकी मर्जी सर चलो बुलाओ मीडिया को बुलाओ मेरे दादा सुर्गिया गंगु रेडी जी और मैं भी प्रताप रेडी मेरी पूरी फैमिली में किसी ने भी किसी को भी जो वचन दिया है वो हमेशा निभाया है वचन न जाए भले ही प्राण जाए मैं दुबारा कहता हूँ मैं सच बोल रहा हूँ जैसे ही मुझे सबूत मिल जाएंगे मैं आपके सामने लाऊंगा तब तक आप लोग थोड़ा सबर कीजिए आपको बताना ही पड़ेगा आप कबसे कह रहें कि आप बताएंगे लेकिन अब तक नहीं बताया आप क्या रूलिंग पार्टी पर इल्जाम लगा रहे हैं आप जान बूच के हमें जवाब नहीं दे रहे लेगेटिव पबली सिची से आप लोगों का ध्वार्ण कीचना चाहते हैं तुमल पली में अवेट तरीके से जो माइनिंग हो रही है इसमें आपका क्या हाथ है क्या वहां माइनिंग नहीं हो रही है पर मैं उसमें शामिल नहीं तो फिर कौन शामिल है आपको बता नहीं होगा कौन शामिल है बताईए सर हमारे सवालों का जवाब दीजी साथ में shipping companies, IAS officers और बहुत सारे नेता भी शामिल है इतनी लंबी लिस्ट है आप इस तरह नहीं जा सकते सर आपको जवाब देना ही होगा सब का कच्चा जिट्ठा खोलूगा शिट ये तो हद हो गई ये साफ जूट बोल रहा है सबूत तो इसी के पास है नहीं है इसके पास सर मैंने खुद इसके पीए को दिया है वो पहुचा नहीं है यानि की पीए भी येस अरे बापरे अब तो गय हम है वेर दे हैल आई यू गाइस जगे से तीन किलोमेटर दूर सर बहुत अच्छे टागेट हमारी रेंज में है उड़ा दो पोलीस को भी बलाओ गॉट इट सर हंडेट परसेंट मारे गए मैं अभी मरना नहीं चाहता सर तुम लोगो ने जिस फाइल को हैक किया था उसके डॉक्यूमेंट किसी और जगे पर उसका कुछ तो होगा ना आई मीन सर्वर या हार्ड डिस्क वो इतने ज्यादा डेटा थे कि हार्ड डिस्क सपोर्ट नहीं करता उसको करने के लिए बड़े सर्वर की जरुवत थी इमेजेस को बदलने के लिए रिमोट सर्वर का इस्तमाल किया गया वही कहा है वो क्या कहा है वो रिमोट सर्वर यार वो पता नहीं इं डियो कहा है वहीं आड़े कि हैए रिमोना श्राइडbayर. शरो अन्वू니 क्ष़ हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ ये एहिए!!! और आजल असको फरी आपको आ अपदा है ने अंदय माःम जे कर दो है हम दो tip मैद प्रोप को आप으 हमान कैसे पीडिया काम पूरा हुआ के नहीं करीब करीब हो गया भे तेरा एक कुत्ता बचा है वो भी गया तुने अपनी मात को फोन किया है तुझे ऐसी जगे मारूगा जहां पानी पानी होगा भाग सके तो भाग अब मैं नहीं तू भागेगा अब एक घंटे का वक्त है बचना है तो भाग क्योंकि तेरी मौत तेरे पास आ रही है इस घोट पास आपकरेशन की जगे तेरे रिमोट सर्वर की लोकेशन और तेरे छुपने की जगे सुबा तक हमारे कब्जे में होगी अब भाग पकड़ा गया तो तेरी खैर ने लेकिन सर वो तो श्ष त्री टू वान कम आन पिड़काल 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 पासा दिया उस्टे फोन टैप किया उस्टे मुझे खोज निकाला, हत पार कर दी तुने अब मुझे वो करना होगा, जो मैं नहीं करना चाहता इसके बीवी बच्चे है, इस शेखर के सर, क्रिशन पाठ ठंपूर टीम भी यहां पर रहेगी, टीम है यहां पर सब लोग ध्यान से सुनो, पहले टीम इस एरिया को कवर करेगी All the best, thank you गप्राइब अजिए रखना धना खिर्णाइब सांधेन अजिल जले करता है अजिए रखना घए देड़ रखना है कि एल लूग को तो ही एला का नई समय ते आपडनें! कि एला हूँ! कि एल दो के लिए आपडने! यह दो को हो? यादो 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 सर, यदो नहीरा वे देट सर वट नौ इतने बड़े पोर्ट पर वो सर्वर कहा होगा क्या पता कोई फाइदा नहीं आयो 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 नहीं पोर शाय प्रकार वार शायम जर इंदा एंदा हो क्या है में जरन ढ़ता है, आयो वो आयो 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 कि में जड़े डाइदा इंदा कर दो जह कर दोगा है सब्सक्राइब सब्सक्राइब जानता हो लेकिन ख़लती काम है चलो समंदर के बीचों बीच आ गया है वापस कैसे जाएंगे पकड़ा भी खीज़ा हाराम से मिस्टर शेकर गोली चल जाएंगे शेकर ये किस तरह का मसाख है मुझे बिल्कुल भी बसंद नहीं है सब इनसे कहो मुझे चानी दे स्वाती येस यॉर वाइफ स्वाती नहले पे तहला शादी में पंगा मेरा भी हफता खराब कर दिया सब तुम्हारे पती की बज़े से है आखर मुलाकात हो ही गई बहुत परिशान किया तुम्हें ये ऐसे ही है क्या हमेशा दूसरे के पटे में टांगडाता है कहलाड़ी अच्छे हो फोन से मुझे फसा लिया लेकिन तुम्हारी पूरी बटाली इनका है चली गई जो सिर्फ तुम दोनों अकेले आए सर्वर चाहिए मिल गया नहीं मिलेगा एई तुम जानते भी नहीं ये कितना बड़ा गोटाला है जिसके सामने आउगस्ता, बफोर्स, टूजी कॉमनवेल्ट कुछ भी नहीं है इसमें कई डिपार्टमेंट शामिल हैं जैसे माइनिंग, डिफेंस, एक्स्टरनल अफेर्स, फिनांस, फॉरिंग ट्रेट्स, आधी केबिनिट और उनमें काम करने वाला हर एक सरकारी ऑफिसर है आई-एस और उनके पी-एसे लेकर टॉप हेद्स आफ मेल्ट्री और नेवी सब शामिल हैं मिनिस्टर सहाब बेरी इसमें इतना पैसा लगा हुआ है जो तुम सोच भी नहीं सकते अगले 20 साल तक तो ये सरकार नहीं गिरेगी समझ में आया अथियारों के लिए ये प्लुटोनियम इतना अच्छा है जिसका कोई मुकाबला नहीं पता है इस शिप पर मवजूद सामान से कितने नुक्लियर वेपन बन सकते हैं 50,000 जानते हो हम ये किसे बेच रहें? जरांदा सा लगाओ नहीं समझे? नौर्थ कोरिया अगर किसी को भनक पड़ जाय कि हम ये नौर्थ कोरिया को बेच रहें तो यूएन में हमारे देश की हालत इराक और इरान से भी बत्तर हो जाएगी देश को तो बाद में बचाना लेकिन पहले खुद अपने दिमाग में सोचो शत्रंच के इस बाजी में तुम्हारी आउकात क्या है? बस एक तनखा पाने वाला मामूली सा नौकर यही आउकात है तेरी इस खेल में तु सर्फ एक मामूली आदमी है तो सर्फ दुम्हिला सकता है गबरामर अभी नहीं मारूँगा तुझे अभी तो तुझे पूरी पिक्चर दिखानी है तब तक सारे लोग एक शानदार कमरे में आराम कर लो जब मिनिस्टर ही मिला हुआ है तो हम क्या उठाड़ तुम क्या कर रहो शेखर सर्वर कहीं ही तो नहीं शेखर सुनगो हो ना यहांसे बचके निकलने का कोई तो रास्ता होगा हम बचेंगे कैसे समुद्र में कूट कर मैं तयर्ना नहीं जानती तैरना पड़ेगा, वरना ये लोग हमें मार डालेंगे क्या, सच में मार देंगे, मुझे तो लगा था पैसे लेकर छोड़ देंगे ओ, ये कोई यूपी बिहार के गुंडे नहीं है, माफिया है, मुझे तो आदत हो गी है क्या बोलते हो सर? ओए, धीरे बोल यारे ये तो माफिया लोग ही है, आदी रात को मुझे घर से किंडैप कर लिया, बहुत ही खतरना इसलिए, मैंने कितनी बार कहा तुमें, कि जब भी कोई अजनभी दरवाजा खट-खटा है, तो दरवाजा मत खोलो पर तुम सुनती का हो? मुझे कैसे पता चालता? मुझे तो लगा था, कि तुमी हो इतिनी रात को मैं क्या छक मारने आऊँगा? यही तो तुमारी प्रॉब्लम है ना? मेरे बारे में तो सोचनाइ मत मेरी क्या जरूरते हैं, क्या इच्छा हैं, मैं क्या चाहती हूँ इस तरह चोरों के साथ जिन्दगी गुजार देना मेरी तो जिन्दगी बरबाद हो गई अरे यह चोर नहीं, अच्छा आद्मी हाँ तो मैं पढ़ा लिखा हूँ, IIT से सौरी स्वाती, मैं इस जॉब से ही रिजाइन कर दूँगा अब रिजाइन करने से क्या फाइदा, सब कुछ तो खत्म हो चुका है सब कुछ खत्म हो गया मैं जानता था जो मैंने सुना था, वो बिल्कुल सही था तुमने क्या सुना? यही, कि तुम भी उसे पसंद करती हो वो कौन है? और कौन भई लंबू प्रकाश? वो रोजी तो आता तुम से मिल ले जी जी, कितनी घटिया सोच है तुमारी शेखर हाँ हाँ, मैं तो घटिया किसम का इंसान हुई तुम लोग अच्छे हो जो बुक क्लब में जाकर किताब के नाम पर चोचे लडाते है तुमारी दिमाग में तो गोब और भरा है अब बस भी करो शेखर मा कहसम, तुम दोनों बं करो ये सुनकर मुझे शादी से डर लग रहा है मुझे मत दोश तो, समझे? अच्छे, इनकी बात से लगता है कि ये असली बात नहीं जानती कौन सी बात? कौन सी बात? कि सर को कैंसर है कैंसर है, किस को कैंसर है? ए, तुछ से किस ने का मुझे कैंसर है इनको, आपके पती को, कैंसर है, आपको पता नहीं है तुमें कैंसर है, काम से? नहीं, स्वाती, मुझे कैंसर उंजर कुछ नहीं है गैंसर है, उस डॉक्टर ने बता है, जो इनकी ट्रीटमेंट करता है, वो लड़कियों के बाजार में मिला अरे वो, वो तो गधाउं का डॉक्टर है ये क्या शिखर, इतनी बड़ी बात, तुमने मुझसे क्यों चुपाई अब मैं समझा, इनको बाजारू लड़कियों का शौक है, इसलिए ये आप से और घर से दूर रहने लगा ये सही नहीं है, क्या शौक है, क्या, हाँ, इनको आदत पड़ गई अबे क्या बख रहा है, डॉक्टर तो पागल है, तु उसका भी बाप है तो फिर आपने भावी जी को छोड़ क्यों दिया, क्योंकि खुद इसने मुझे घर से निकाल दिया था स्वाथी, इसलिए तो जॉब से रिजाइन करना हो मैं, मेरी जॉब से ज्यादा तुम इंपोर्टन्ट हो, स्वाथी पारिवारिक पिक्चर समाप्थ, अन्ते व्यात्रा के तैयारी शिरूर जानते हो एक है, सर्वर, एक्जाक्ले, लगिना मुझे इसकी जरुवत नहीं, सारे सुबत एक साथ उड़ जाएंगे अन्ते मियात्रा का वक्त हो गया, चलो यहां से उठो, खड़े होने की कोशिश करो खड़े हो जाओ शेखर, प्लीज कुछ करो, मैं यहां मरना नहीं जादी, प्लीज कुछ करो तुम चुप रहोगी, तो मैं कुछ करूँगा, सोचने दो, शेखर, मेरे जाजा कहते थी, कि मरी जाजा मुझे आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, जल्दी जल्दी, उस तरफ नहीं, राइट में, राइट में, राइट, राइट में, राइट में ना, फोलो, फोलो में बोमों सबस्सार, लोल में मृ lot depends on Pट्राँ उठाओ यह कर दो आप हैं आपार बाई हैं पैर की हो दोटेक क capaci के पैर के बीछ नहीं सबस्खा और ओँठाओ आउमने यहां नी आम न में ए आहिए पान न में झालिए अंनू क्या करें चलो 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 कुटे रहा है इसे आपने एलाने मितुभी सांस ले ना अरे वो टूटी हुई है उसे उठाएंगे कैसे मैं उठाएंगे इंपॉसिबल है मेरे आया अगत करो कमान जल्दी कूदो लिग लिग कुदो चेंटू को देखे बेना मुझे नहीं मानना, मैं ऐसा सोच मी नहीं करते हूँ मेरा दिवा कहता है कि इसको नीचे से प्रेशर देंगे और उठा लेंगे तो अधा लेंगे तो अधा लेंगे शेकर कहा जा रहे हो शेकर जो बाम लेकरो, जर्दी जर्दी अ अ जब मैं कहूं, लीवर घुमा देना, ठीक है? साथी, दूरवीन से देख कर बताओ ओके, ओके ओके, गुमा ओके, जरा सब बच गया, थोड़ा और दूर फेटना होगा ठीक है गुमा ओके, येस, लग गया ला, गुमा ओके, येस, कमान, कमान हके, अगज बचके, तूरवीन से वके, येस, कमान ओके, गुमा, इस, लगज़। दुमा येज़। ओके, लुमान अऊवस, लगज़। झाला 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 झाल? हाँ, मैं सिर्फ एक मामूली आदमी की। इस हादसे को पूरे संसार ने अपने अपने तरीके से समझा और इस हादसे को एक अंतराष्ट्रिय आपदा बताया है। इस हादसे से परियावरिन को बहुत नुकसान पहुचा है। कई देशों के बचावदल इसमें लगे हुए हैं। तीन दिन बाद भी इस आख पर पूरी तरह से काबू पाना नामुम्किन हो गया है। Plutonium Scam में रोज नई बाते उभर कर आ रही हैं। हिंद महासागर में हुए इस भीशन हादसे को आज तीन दिन हो चुके हैं। इस मामले में 50 इंटरपॉल ओफिसर नई दिल्ली में बहुच चुके हैं। और उन्होंने 24 घंटे के अंदर 20 लोगों को बकड़ लिया गया है। चार शीट 10 मनों से जादा की है। चार आइएस ओफिसर, नौ सरकारी ओफिसर, ती बी एएए ओफिसर के साथ पांच स्टेट और कैबिनेट स्थर के मंत्री भी पकड़े गए है। एनाइए असिस्टेंट कमिशनर मिस्टर चंदर शेकर की जानकारी के अनुसार। इंटरपोल के एजिंट्स ने हिन महासागर में जो प्राइवेट सर्वर बरामत किया था, उसे जांचने के लिए लंडन भीजा गया है। क्यूंकि ये एक बेहत संगीन अंतराश्चिय मामला है और इसमें कई सम्वेधन शील जानकारिया भी हैं, इसलिए उनके सुरक्षा के लिए एक गुप जगे पर उन्हें भेज दिया गया है। भारत में हुए इस सबसे बड़े घोटाले को लेकर इंटरनाशनल यूनियन के सदस्यों ने नाराजगी जताई हैं और इसको रोकने के लिए कई कड़े नियम भी बनाए गये हैं। सत्ताधारी पार्टी विवादों में तीसरे दिन भी संसत में हंगामा जारी रहा। कई सहयोगी पार्टी ओर ने सत्ताधारी पार्टी से अपना गड़बंधन तोड़ लिया है। जल्द ही उप्चुना होने की आशंका बताई जाती है। इस घोटाले को उजागर करने में विपक्षी पार्टी के नेता प्रताब रेटी को भी श्रेज जाता है। जिसके लिए उनके समर्थक खुश्या मना रहे है। राजनेतिक विशेशक्यों का कहना है कि प्रताब रेटी के राजनेतिक सफर का नया दौर शुरू। दूसरी पार्टीों ने पूरा सम्मान दिया। एक तरफ यापम गोटाला, फिर बैंक गोटाला और अब प्लुटोनियम गोटाला। हम ऐसे वक्त में जी रहे हैं जहां हर दिन एक नया गोटाला सामने आ रहा है। जब भी हमारे देश की जनता वोट डालने जाती है तो ये देखती है कि कौनसी पार्टी कम भष्टाचारी है। लेकिन जो लोग इन भष्टाचार करने वालों का परदा फार्श करते हैं, क्या उनकी सुरक्षा का ध्यान रखा जाता है। क्या सरकार उनकी सुरक्षा के लिए कुछ कर रही है? चलिए जानते हैं संजय जी से, हमारी पुलीस और सरकार उन्हें किस सरा से सुरक्षा देती है? ज्यादा तर ऐसे हाई प्रोफाइल स्कैम को जो लोग भी उजागर करते हैं, वो लोग विटनिस प्रोटेक्शन प्रोग्राम में आते हैं, इसके लिए गवर्मेंट उनको 24 आवर्स की सिक्यूरिटी देती, इसमें वो और उनका परिवार दोनों की जान बचाना हमारी गवर्मेंट की सबसे बड़ी सिमेधारी है, वेस्टन कंट्रीज में उनकी पूरी पहचान को ही बदल देते हैं, किसी नए देश में, किसी नए नाम से उसकी जिंदगी शुरू करने में उनकी सरकार मदद करती, उनके लिए सुरक्षा मुहया कराती, अगर अपने देश की बात करें, तो इस तरह के घोटाले में चश्मदीद कवाहों को या विसल ब्लोर को ऐसी सिक्यूरिटी नहीं दी जाती, सिर्फ व्यापम स्कैम में ही, तकरिबं 30 कवाह संदिक्द हालातों में मरे पाए गए, अब तुम्हारी बारी, चला, यह ऐसे, बेरी गुड, अच्छा, ममा भी खेल रही है, चला अब तुम्हारी बारी, अब तुम्हारी बारी, क्या बात है, अब तुम्हारी बटा में आभी आता हूँ, हाँ, थैंक यूँ, यह नो पापकान हाँ, थैंक यूँ, ओफ, झार श learner को काता हूँ, मैं आभी खेला हूँ, ऋला झालो में अभी है, झाल झाल